हलो एवरिवन तो कैसे हो आप लोग गाज कुछ दिन पहले मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे एक वीडियो अप्लोड किया था जिसमें मैंने बताया था कि लैप्टॉप या पीसी के मदद से अपने यूट्यूब वीडियो पे आई बटन कैसे सेट करें बट आप में से बहुत स्लेक्व लोगों ने मुछे कमेंट किया कि हमारे पास लैप्तॉप या पीसी नहीं है तो जाएए देखिए, लिंक आपको उपर i button में मिल जाएगा साथ में आपको इस वीडियो के description box में मिल जाएगा सो चलिए guys, बिना किसी दरी के आज के अपने इस वीडियो को हम सुरू करते हैं Guys, मोबाइल से अपने YouTube वीडियो पे i button को set करने के लिए Simply आपको अपने मोबाइल पे Chrome browser को open करना है Then आपको यहाँ Google search box में YouTube सर्च कर लेना है करने मोबाइल पेंदाने YouTube सर्च करने मोबाइल जाएगाएट फेस्वेडियो अपने इस वीडियो कोई सिवाली है The Gohnda The Gohnda The Gohnda The Gohnda The Gohnda कि जितने भी विडियो अप्लойд कि होंगे उसके लिस्ट ंपन हो जाएंगे यहां पे जो आप रिचेंट में के विडियो अपलोड कि यहांगे जिसको आपको आपको इस पर टाइप करना है जैसे ही आप tap करेंगे तो इस वीडियो की जितने भी information और जो और भी चीज़े है एडिट करने का option आएगा देन आपको इसे scroll करके नीचे जाना है यहाँ पे आपको end screen और cards का option मिलता है यह cards ही eye card होते हैं, eye button होते हैं अगर आप चाहते हैं कि मैं end screen पर भी एक video बना हूँ कि mobile के जरीए जो है हम end screen कैसे सेट करते हैं आपने videos पे तो आप मुझे comment section में comment कीजिए मैं आपके लिए video लाऊँगा लैपी और PC से कैसे करते हैं इस पर मैं पहले video बना रखा हूँ end screen के बारे में वो भी video अगर आपने नहीं देखा तो लिंक उपर i button में मिल जाएगा साथ में आपको इस video को description box में मिल जाएगा तो जाहिए आप देखिए और आसानी से सीख सकते हैं आप भी so card को add करने के लिए simply आपको यहाँ pencil वाले icon पर click करना है जैसे ही आप pencil वाले icon पर click करनेगे आपको यहाँ पर आपका वीडियो सो होगा और यहाँ पर select the type of card to begin तो यहाँ पर आप किस तरह का card add करना चाहते हैं यहाँ से आप video या फिर playlist या फिर किसी का channel का link या कोई other link जो है promote करने के लिए यहाँ पर आप आई-card यूज कर सकते हैं आपने YouTube पर बहुत सारी वीडियो में ऐसा सुना होगा कि अगर आप इस वीडियो को देखना चाहते हैं तो लिंक उपर i button मिल जाएगा इस वीडियो में भी मैंने दो बार बोला जहाँ पर हम बोलते हैं कि i button उपर मिल जाएगा तो वहाँ पर हम i button add कर सकते हैं उसके लिए आपको यहाँ पर अपने वीडियो को play करना होगा और जहाँ पर आप बोल रहे हैं वहाँ पर इस pointer को set कर देना होगा आप जिस तरह का link जो है i button के तौर पर add करना चाहते हैं उसे आप add कर सकते हैं as for example मुझे यहाँ पर i button add करना है तो simply मुझे play add को वहाँ set करना है then आपको यहाँ पर add का option मिलेगा इस पर tap करना है अब यहाँ से आप video add करना चाहते हैं playlist channel या फिर link जो भी चाहे वह एड कर सकते हैं तो चलिए मैं यहाँ से as for example आपको video set करके दिखाता हूं तो simply आपको इसके लिए video पर tap करना है जैसे आप video पर tap करेंगे यहाँ पर आपके videos के list जितने भी आप upload की होंगे पहले से वो open हो जाएंगे तो आप जो भी video यहाँ promote करना चाहते हैं या किसी को बताना चाहते हैं तो इसे add कर सकते हैं तो simply मैं इसे select कर लेता हूं इस video को i button के तौर पर ऐसे ही आप maximum 5 i button create कर सकते हैं i card add कर सकते हैं तो आप यहाँ कोई भी videos को ले सकते हैं ऐसे ही आप यहाँ से playlist भी add कर सकते हैं अपने youtube videos पर i button को set करने के बाद simply आपको इसे save करने के लिए यहाँ save पर tap कर देना है जैसे ही आप save पर tap करेंगे आपका जो i card है वो save हो जाएगा शुकाइज यह काफी simple process है अपने youtube videos पर i button या i card को set करना सुगाज उमीद करता हूँ यह video आपके लिए helpful रही होगी तो please से like करें अपने दोस्तों के साथ share करें और अगर आप हमारे साथ जुरना चाहते हैं तो नीचे दीगर rate clear के subscribe button पर क्लिक करके हमारे चैनल को subscribe कर लें साथ ही bell icon को प्रेस करें तक ही मेरे हाणने वीडियो को notification आपको मिलती रहे चले मिलता हूँ अपनी next वीडियो में तब तक के लिए bye bye